आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। देशभर के कोरोना योद्धाओं को आज सलामी देंगी तीनों सेनाएँ। प्रदेश में कोरोना संक्रमण में कमी, इंदौर में 23, उज्जैन में 9, भोपाल में 6 नए मरीज मिले। राज्य में अब तक वापस लाए गए पचास हजार से ज्यादा श्रमिक अब ट्रेन से एक लाख और मजदूरों को लाने की तैयारी। और हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर में सुनिए ग्वालियर में पुलिस द्वारा लोगों को जुर्माने के साथ मास्क देने पर केंद्रित खास रिपोर्ट। अब समाचार विस्तार से। कोरोना महामारी के खिलाफ राष्ट्रव्यापी अभियान में योगदान दे रहे छोटे बड़े सभी कोरोना योद्धाओं को आज तीनों सेनाओं की ओर से सलामी दी जाएगी। इसमें वायुसेना के लड़ाकू और मालवाहक विमान फ्लाई पास्ट करेंगे, जबकि सेना के बैंड विभिन्न अस्पतालों में जाकर स्वास्थ्य कर्मियों का हौसला बढ़ाने के लिए धुन बजाएँगे। वहीं नौसेना के पोतों पर रोशनी की जाएगी। Chief of defence staff general Bipin Rawat ने एक लिखित संदेश में कहा कि अभी देश एक दूसरे तरह के संकट के दौर से गुजर रहा है, जिसमें डॉक्टर, नर्स, पुलिसकर्मी, मीडिया, सफाई कर्मचारी, डिलीवरी पर्सन, बैंक कर्मचारी, सरकारी कर्मचारी और दुकानदार अपनी जान खतरे में डालकर हर संभव प्रयास कर रहे हैं कि देश सुरक्षित रहे। सशस्त्र सेनाएँ निस्वार्थ सेवा के लिए इन सबको धन्यवाद देना चाहती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस पहल की प्रशंसा करते हुए कहा है कि मुश्किल घड़ी में सशस्त्र बलों ने हमेशा भरपूर सहयोग किया है और कोरोना योद्धाओं के साथ एकजुटता का उनका प्रदर्शन भी बेहद महत्वपूर्ण है। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह ने इसके लिए प्रमुख रक्षा अध्यक्ष जनरल बिपिन रावत और तीनों सेना प्रमुखों को शुभकामनाएँ दी हैं। सेना की सेंट्रल एयर कमांड द्वारा राजधानी भोपाल में सुबह दस बजकर पंद्रह मिनट पर एम्स और चिरायु अस्पताल पर पुष्प वर्षा की जाएगी। इससे पहले कल जबलपुर के नेताजी सुभाष चंद्र बोस मेडिकल कॉलेज में कोर ऑफ सिग्नल्स बैंड के जवानों ने बैंड की सुरीली धुनों के साथ डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ की हौसला अफजाई की। प्रदेश में भले ही संक्रमितों की तादाद सत्ताईस सौ से ज्यादा हो गई हो, लेकिन अब नए मरीजों के मिलने की दर कम हो गई है। इंदौर जिले में पिछले 24 घंटों के दौरान 23 नए मरीज मिलने से कोरोना वायरस से संक्रमितों की संख्या एक हजार पांच सौ पंद्रह तक पहुँच गई है। वहीं दो और लोगों की मृत्यु के साथ जिले में अब तक छिहत्तर लोगों की कोविड नाइन्टीन संक्रमण के कारण मौत हो चुकी है। उज्जैन में नौ नए मरीजों के साथ संक्रमितों की तादाद एक सौ छप्पन हो गई है। इधर राजधानी भोपाल में कल छह नए मामले सामने आए। इन्हें मिलाकर कोविड नाइन्टीन के मरीजों की संख्या पांच सौ चौबीस हो गई है। उधर पन्ना जिले में भी कोरोना ने दस्तक दे दी है। जिले के बनोली में मुंबई से लौटे एक मजदूर की जाँच रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। हालाँकि वो पहले से ही क्वारंटीन है।
कोरोना के बढ़ते हुए संक्रमण के बीच मरीजों के स्वस्थ होने वालों की तादाद में भी इजाफा हो रहा है। राजधानी भोपाल में 26 व्यक्तियों की कोरोना सैंपल की दूसरी रिपोर्ट नेगेटिव आने के बाद चिरायु अस्पताल से आज सुबह नौ बजे आर्मी बैंड की प्रस्तुति के साथ घर को वे रवाना होंगे। मुख्य चिकित्सा और स्वास्थ्य अधिकारी प्रभाकर तिवारी ने बताया कि भोपाल में अब तक दो सौ सत्तावन कोरोना संक्रमित पूरी तरह से स्वस्थ हो चुके हैं। वहीं मंत्री गोविंद सिंह राजपूत ने बताया है कि ग्वालियर और चंबल संभाग में कोरोना संक्रमण में कल तक अट्ठाईस पॉजिटिव मरीज पाए गए थे। इनमें से इक्कीस मरीज रिकवर हो चुके हैं। शेष सात कोरोना पॉजिटिव मरीजों की हालत में निरंतर सुधार हो रहा है। श्री राजपूत ने बताया कि शिवपुरी में दो और श्योपुर जिले में चार पॉजिटिव कोरोना पेशेंट थे। इन दोनों जिलों में सभी पेशेंट सौ प्रतिशत रिकवर हो चुके हैं। दतिया, गुना और भिंड जिले में कोई कोरोना पॉजिटिव केस दर्ज नहीं हुआ है। रेड जोन मुरैना में सर्वाधिक सोलह मरीज इलाजरत थे, जिनमें से तेरह मरीज रिकवर हो चुके हैं। शेष तीन मरीजों का इलाज चल रहा है। उधर इंदौर से भी राहत की खबर है, जहां कोरोना वायरस संक्रमण की स्थिति अब नियंत्रण में आ रही है। मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर प्रवीण जड़िया ने बताया है कि शहर में अब नए कोविड प्रकरण के मामले हॉटस्पॉट जोन से ही आ रहे हैं। उन्होंने बताया कि कोरोना वायरस संक्रमण के आंकड़ों का विश्लेषण करने पर निष्कर्ष निकला है कि पहला नमूना परीक्षण के लगभग 25 प्रतिशत टेस्ट रिपोर्ट पॉजिटिव आती थी, वो घटकर लगभग छह प्रतिशत तक आ गई है। वहीं जिले में कल सर्वाधिक 121 मरीजों को कोरोना संक्रमण से मुक्त होने के बाद अस्पतालों से छुट्टी दे दी गई। इसके साथ ही इंदौर जिले में अब तक साढ़े तीन सौ मरीज संक्रमण मुक्त होकर घरों को लौट चुके हैं। देवास जिले में भी ग्यारह मरीजों के स्वस्थ होने के बाद उन्हें अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। उज्जैन में भी बारह मरीज स्वस्थ होकर कल घर लौटे। खंडवा में कोरोना वायरस से करीब बीस दिन पूर्व संक्रमित हुए प्रमीत जैन की लगातार दो रिपोर्ट नेगेटिव आने के बाद कल उन्हें कोविड केयर सेंटर से छुट्टी दे दी गई। वहीं धार में चार नए मरीजों के साथ कोविड नाइन्टीन संक्रमितों की संख्या पचपन हो गई है। ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा ए I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं। ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। कोरोना संक्रमण के कारण अन्य प्रदेशों में फंसे मध्यप्रदेश के लगभग पचास हजार श्रमिक आज तक प्रदेश वापस लाए जा चुके हैं। इसी तरह प्रदेश के विभिन्न जिलों में फंसे करीब अड़तीस हजार श्रमिकों को पिछले आठ दिनों में उनके गृह स्थान पर पहुंचाया जा चुका है। अपर मुख्य सचिव एवं प्रभारी state control room ICP Keshari ने बताया है कि प्रदेश के बाहर फंसे श्रमिक जो मध्यप्रदेश अपने घर आना चाहते हैं, वे स्टेट कंट्रोल रूम के फोन नंबर शून्य सात पाँच पाँच दो चार एक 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 आठ शून्य पर पंजीयन करा सकते हैं। यह टेलीफोन नंबर केवल मध्यप्रदेश के बाहर फंसे श्रमिकों के पंजीयन के लिए है। उन्होंने बताया कि श्रमिकों द्वारा दी गई जानकारी के आधार पर ही उनकी वापसी का प्रोग्राम तैयार किया जाएगा।
राज्य सरकार विभिन्न राज्यों से एक लाख से अधिक मजदूरों को रेलगाड़ी के माध्यम से वापस लाने की योजना बना रही है। इसे लेकर पश्चिम रेलवे के रतलाम मंडल ने इंदौर स्टेशन पर श्रमिक एक्सप्रेस के परिचालन के पूर्व की तैयारियाँ शुरू कर दी है। इस बारे में रतलाम मंडल के वरिष्ठ जनसंपर्क अधिकारी जितेन्द्र कुमार जयंत ने बताया कि राज्य सरकार की मांग के आधार पर श्रमिक एक्सप्रेस चलाई जा सकती है।
इंदौर में हमने प्लान किया हुआ है कि जो सर्कुलेटिंग एरिया है उसमें रेलवे सुरक्षा बल और जीआरपी के द्वारा पूरा मार्किंग किया गया है कि कम से कम जो भी श्रमिक आए उनको सोशल डिस्टेंसिंग के मुताबिक खड़ा किया जाए। तो करीब 500 से 600 लोगों के हमने खड़े करने की व्यवस्था की है और मार्किंग की है कि वहाँ पे वो खड़े रहेंगे और एक एक करके आगे बढ़ेंगे। और उसी तरह से सिंगल डोर रखा है जिसमें कि लोगों की अफरा तफरी ना हो।
रेल मंत्रालय ने स्पष्ट किया है कि प्रवासी मजदूरों, तीर्थयात्रियों, पर्यटकों, छात्रों और अन्य फंसे हुए लोगों को लाने के लिए चलाई जा रही कुछ ट्रेनें राज्य सरकार के अनुरोध पर चलाई जा रही है। मंत्रालय ने कहा कि सभी यात्री ट्रेनें सेवाएँ निलंबित रहेंगी और रेलवे केवल उन्हीं यात्रियों को स्वीकार कर रहा है जिनके लिए राज्य सरकारों ने बोला है। प्रदेश में कल से शराब और भाँग दुकानें सुबह सात बजे से शाम सात बजे तक खुलेंगी। कलेक्टर द्वारा जहाँ मदिरा और भाँग दुकानें खोले जाने की अनुमति दी जाएगी, वहाँ सोशल और पर्सनल डिस्टेंसिंग और अन्य बचाव उपायों का शत प्रतिशत पालन किया जाना सुनिश्चित किया जाएगा। विदिशा जिले में भी नए आदेशों के अनुसार कल से कई तरह की राहत दी जाएगी। कलेक्टर डॉक्टर पंकज जैन ने लोगों से व्यवस्था बनाए रखने में प्रशासन को सहयोग करने की अपील की है।
जो दुकानों के खुलने का समय है उसको पाँच बजे से बढ़ाकर छः बजे कर दिया गया है। इस आदेश में यह भी उल्लेखित किया गया है कि जन सामान्य बिना अत्यावश्यक कारणों के रात को सात बजे से सुबह के सात बजे तक किसी भी हालत में बाहर नहीं रहेगा। दूसरी चीज़ हमने इलेक्ट्रॉनिक पंखे की दुकानों के लिए खोलने की अनुमति दी है, जो दो से छः बजे तक शाम के लिए रहेगी। हमने एमपी ऑनलाइन कियोस्क के लिए उनको भी खोलने की अनुमति दी है और साथ ही साथ यह भी आदेशित किया है, दस साल से छोटे बच्चे या पैंसठ साल से अधिक उम्र के बुजुर्ग या गर्भवती महिलाएँ सिर्फ अत्यावश्यक कारणों के लिए बाहर निकलेंगे।
हमारे विशेष श्रृंखला अच्छी खबर के तैंतालीसवें अंक में आज सुनिए ग्वालियर में पुलिस द्वारा आम लोगों को जुर्माने के साथ मास्क देने पर केंद्रित खास रिपोर्ट। अच्छी खबर का प्रसारण हर रविवार को प्रादेशिक समाचारों के साथ किया जाता है। इनमें उन खबरों को शामिल किया जाता है जो प्रेरणादायक हैं और आम लोगों के लिए उपयोगी हो गई हैं।
ग्वालियर में स्व सहायता समूह की महिलाओं को प्रोत्साहित करने और बिना मास्क के घूमने वाले लोगों को सबक सिखाने के लिए पुलिस ने एक सराहनीय पहल की है।
अब बिना मास्क के घूमने वाले वाहन चालकों का पुलिस सौ रुपए का चालान तो बनाती है, पर बदले में उन्हें दस मास्क भी दे रही है, ताकि भविष्य में वे मास्क नहीं होने का बहाना न कर सकें।
हमारा मेन पर्पज मास्क लगवाने का है और अगर हम बदले में लोगों को मास्क देते हैं तो उसका चलन अपने आप बढ़ेगा। इसी उद्देश्य को ध्यान रखते हुए कुछ स्वयं सहायता समूह ने भी मास्क निर्मित किए थे। दोनों चीजें एक तरह जुड़ गई, उनके मास्क का विक्रय हो गया और जनता तक मास्क की पहुंच बढ़ गई।
जिला पंचायत के मुख्य कार्यपालन अधिकारी शिवम वर्मा ने बताया है कि कोरोना वायरस के संक्रमण को हराने के लिए ग्वालियर के स्व सहायता समूहों की महिलाओं ने रात दिन की मेहनत से अब तक दो लाख मास्क तैयार किए हैं।
हमने लगभग सवा दो लाख मास्क तैयार कर लिए हैं, जिनको नगर निगम, स्वास्थ्य विभाग, पुलिस एवं जिला पंचायत, ग्राम पंचायत, इन सभी जगहों प्रदाय किया जा रहा है। इन मास्क को बनाने से न सिर्फ हमारी एस एच की दीदियां कोरोना वॉरियर्स की लड़ाई को इस पूरे कोरोना की लड़ाई में मदद कर रही हैं, बल्कि उनके स्वयं की भी आमदनी इससे अच्छी हो रही है।
खास बात यह है कि ये सूती कपड़े के मास्क महज दस रुपए की लागत से तैयार किए गए हैं। चालान के बदले मास्क प्रदान करने की पहल करने वाला ग्वालियर संभवतः प्रदेश और देश का पहला शहर है। इस कदम से जहां महिलाओं को रोजगार मिल रहा है, वहीं आम लोगों को अपना और अपनों का जीवन बचाने का पाठ। अच्छी खबर के लिए ग्वालियर से नवीन श्रीवास्तव के साथ समाचार कक्ष से मैं दीपा सिंह।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। भारत सरकार की स्वस्थ भारत योजना के तहत टीकमगढ़ में कल से ई संजीवनी ओपीडी की शुरुआत हुई। मंडला कलेक्टर डॉक्टर जगदीश चंद्र जटिया ने विवाह समारोहों में दोनों पक्षों से पंडित, मौलवी सहित कुल पचास व्यक्तियों को सम्मिलित होने की छूट दी है। गुना जिले में जीवन शक्ति योजना के अंतर्गत महिला उद्यमियों द्वारा चौदह सौ सूती मास्क बनाकर विभिन्न नगरीय निकायों को सौंपे गए हैं। नीमच पुलिस ने कल कच्ची शराब के अड्डों पर दबिश देकर नौ हजार किलो महुआ लाहान पकड़ा है। राजगढ़ में कल छूट वाली दुकानें खुली, हालांकि इस दौरान ग्राहकों की संख्या कम रही। उज्जैन संभागायुक्त और आईजी ने कल रतलाम में कोरोना एक्शन प्लान और लॉकडाउन की समीक्षा की। रायसेन में आज दोपहर एक बजे तक कर्फ्यू में छूट रहेगी। सागर के डॉक्टर हरिसिंह गौर विश्वविद्यालय में आज से ऑनलाइन प्लेसमेंट ड्राइव शुरू होगी। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। देशभर में कोरोना योद्धाओं को आज सलामी देंगी तीनों सेनाएं। प्रदेश में कोरोना संक्रमण में कमी, इंदौर में 23, उज्जैन में 9, भोपाल में 6 नए मरीज मिले। राज्य में अब तक वापस लाए गए पचास हजार से ज्यादा श्रमिक अब ट्रेन से एक लाख और मजदूरों को लाने की तैयारी। और हमारी विशेष श्रृंखला अच्छी खबर में आज आपने सुनी ग्वालियर में पुलिस द्वारा लोगों को जुर्माने के साथ मास्क देने पर केंद्रित खास रिपोर्ट। इस बुलेटिन में इतना ही। घर में रहिए, सुरक्षित रहिए और सुनते रहिए आकाशवाणी। नमस्कार।